Hello students, welcome to Dream Classes. तो आज की ये वीडियो क्लास 12th के सभी बच्चों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम जो टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं वो बहुत ही इंटरेस्टिंग और इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। आज से हम आपको 100, जी हाँ स्टूडेंट्स, 100 SHORT QUESTIONS लेकर आए हैं CHEMISTRY के। ठीक है, अगर आप क्लास 12th के स्टूडेंट हैं और इस बार आप बोर्ड की परीक्षा देने वाले हैं, तो अगर आप हमारे इस 100 SHORT QUESTIONS को पढ़ते हैं, 100 SHORT QUESTIONS को पढ़कर जाते हैं, तो मैं पूरे दावे के साथ ये कह सकता हूँ कि आपके जो एग्ज़ाम में जितने भी SHORT QUESTIONS आएंगे, चाहे वो 15 हो या 18 हो या 20 हो, वो टोटल क्वेश्चन जो है वो यहीं से पूछे जाएंगे। ठीक है, 5 इयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस है और मैं इस एक्सपीरियंस के आधार पर ये बात बता रहा हूँ। ठीक है, तो हमारे चैनल के थ्रू आप अच्छे से पढ़ाई कर सकते हो क्लास 12th की, काफ़ी सारे टीचर्स अवेलेबल हैं। ठीक है, 10th के भी बच्चे अगर आपके साथ हैं कोई, तो भी वो भी बच्चे हमारे साथ Dream Classes पे पढ़ सकते हैं, हमारे नोट्स को परचेज़ कर सकते हैं और बिल्कुल कंटिन्यूटी हमारे साथ बने रह सकते हैं। और पूरे दावे के साथ हम कहते हैं कि अगर आप हमारे साथ अच्छे से पढ़ाई करोगे तो 80% तो फिक्स है स्टूडेंट। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। और इस चैनल की खासियत ये है क्योंकि ये Dream Classes जो है 2016 से बच्चों को यूट्यूब पे वीडियोस प्रोवाइड कर रहा था और इस साल से हम लोगों ने लाइव क्लासेस भी शुरू कर दी है। ठीक है, चलिए रेडी हो आप लोग? 100 SHORT QUESTIONS हम आपके लिए लेकर आएंगे, type by type, sorry video by video जो है हम आपको बताते रहेंगे। तो चलिए पहला क्वेश्चन, ठीक है, क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे हमने लिख दिया क्लियर करके, वीवीआई क्वेश्चन, लघु उत्तरीय प्रश्न, क्लास 12th CHEMISTRY। और क्लास 12th CHEMISTRY का ये जो पहला क्वेश्चन है जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है कि क्रिस्टलीय ठोस को परिभाषित करें। तो हम कहना चाहेंगे कि वैसा ठोस जिसमें अवयवी कण जैसे अणु, परमाणु और आयन की व्यवस्था नियमित होती है, ठीक है, वो कैसा ठोस कहलाएगा? क्रिस्टलीय ठोस कहलाएगा। वैसा ठोस जिनके अवयवी कण, जैसे आपको पता है कि कण होते हैं अणु, परमाणु और आयन, ठीक है, उनकी जो व्यवस्था जो होती है वो नियमित होती है, तो क्रिस्टलीय ठोस कहलाएगा। और इस वीडियो की और हमारी सेशन, हमारी इस क्लास की सबसे बड़ी विशेषता क्या है कि हम लोग खुद से कॉन्सेप्ट तैयार करते हैं, खुद का लैंग्वेज यूज करते हैं। ठीक है, किताबी कीड़े को हम लोग नहीं मानते हैं, किताबी लैंग्वेज को हम लोग कम ही यूज़ करते हैं, ज़्यादातर हम लोग अपना खुद का लैंग्वेज लेकर आते हैं। ठीक है, चलिए तो एक क्वेश्चन हो गया।
और 100 क्वेश्चन पढ़िए, पूरी गारंटी कि सभी क्वेश्चन यहीं से पूछे जाएंगे, क्योंकि पिछला साल ये काम हो चुका है, ठीक है। चलिए, कांच एक अक्रिस्टलीय ठोस है, आपने पढ़ा होगा काफ़ी बार, ट्वेल्थ के ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि कांच कैसा ठोस है, ठीक है, कांच कैसा है, तो चार विकल्प रहते हैं, क्रिस्टलीय, अक्रिस्टलीय, इस तरह के, ठीक है। तो कांच एक अक्रिस्टलीय ठोस है, इस चीज़ को हमें प्रूव करना है, बताना है कि कांच एक अक्रिस्टलीय ठोस है कैसे। तो कहना चाहेंगे हम कि इसका गुण द्रव्य के समान होता है, इसमें द्रव्य के जैसे बहने की प्रवृत्ति होती है। इसकी जो, इसका जो गुण होता है ना कांच का, वो बिल्कुल द्रव्य के समान होता है, इसमें द्रव्य के जैसी बहने की प्रवृत्ति होती है, पर इसके बहने की गति अति मंद होती है, बहुत ही धीरे धीरे ये बहता है, ठीक है। यही कारण है कि इसे आभासी ठोस या अति शीतलित द्रव्य कहा जाता, जाता है। आपने ट्वेल्थ के CHEMISTRY में कुछ एक ऑब्जेक्टिव आता है जो बहुत ही हाईलाइटेड है, ठीक है, कि कांच एक अक्रिस्टलीय ठोस है तो है, वो तो सही बात है, इसे अति शीतलित द्रव्य भी कहा जाता है। इसका यही रीजन है कि ये धीरे धीरे जो है वो बहता है, ठीक है। आगे देखेंगे कि इसी गुण के कारण पुराने भवन या इमारतों की खिड़की या दरवाजे के कांच की ऊपरी भाग पतला और नीचे जो पेंदी का जो भाग होता है ना उसको मोटा रखते हैं, ठीक है। जो भी पुराने पुराने भवन होते हैं, इमारत होती है, उनकी जो खिड़कियां दरवाजे होते हैं ना, उसका, उसमें जो कांच लगाया जाता है ना, उसका ऊपर वाला एरिया जो होता है वो बहुत ही पतला होता है और नीचे वाला जो पेंदी होता है ना वो काफ़ी मोटा होता है। और यही रीज़न है कि कांच एक अक्रिस्टलीय ठोस है, क्योंकि ये स्लो स्लो गति में बहता है, ठीक है, और ये एक अति शीतलित द्रव्य है। दो क्वेश्चन हो गया, कॉन्सेप्ट क्लियर हो। आ, तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। 100 जो है ना, हम आपके लिए मोस्ट हाईलाइटेड, बहुत ही मेहनत करके लिख कर लाए हैं। और अगर आप चाहें, ठीक है, जैसे आपको लग रहा है कि वीडियोस क्या देखनी, Dream Classes का नोट्स खरीद लेते हैं, राहुल सर नोट्स भी देते हैं। हमारी टीम 2016 से नोट्स देने देते आ रही है और हर साल 85 टू 90% क्वेश्चन आता है। भरोसा रखो, ठीक है, और इस भरोसे को हम बिल्कुल भी जाया नहीं होने देंगे। तो आप नोट्स खरीद सकते हो, स्क्रीन पे आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर दिख रहा होगा, कांटेक्ट करिए, हमारी टीम आपको नोट्स देगी। हाँ, थोड़ी फीस लगेगी ऑल सब्जेक्ट के नोट्स में, बट कोई बात नहीं, बहुत अच्छी है, ठीक है। नोट्स से आप 80% ढाई से तीन महीने में ला सकते हो, ओके। ये हमारा दावा है, वादा है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा, फ्रैंकल दोष एवं शॉटकी दोष में अंतर स्पष्ट करें, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे फ्रैंकल दोष के बारे में। वैसा दोष जिसमें अवयवी कण अपने वास्तविक स्थानों को छोड़कर, ठीक है, अंतराकाशी स्थान में विस्थापित हो जाते हैं, फ्रैंकल दोष कहलाते हैं, ठीक है। ये अपने <coughs> ये अंतराक्षी होना चाहिए, अंतराकाशी, ठीक है। हाँ, थोड़ा सा ये लैंग्वेज गलत लग रहा है पर कोई बात नहीं। सिंपल समझना है कि अपने वास्तविक एरिया को छोड़कर जो है ना वो अलग से एरिया में चले जाते हैं, विस्थापित हो जाते हैं, फ्रैंकल दोष कहलाते हैं, ठीक है। ये सटीक लैंग्वेज है हमारा। अब हम लोग डिस्कस करेंगे शॉटकी में। शॉटकी में कहना है कि वैसा दोष जिसमें धनायन तथा ऋणायन यानी पॉजिटिव और निगेटिव एक या एक से अधिक जोड़ा गायब हो जाता है, मतलब दो या दो से चार, दो या दो से अधिक, ठीक है, एक या एक से अधिक जोड़ा, और जोड़ा में कितने होते हैं, दो होते हैं। तो शॉटकी दोष में हमने कॉन्सेप्ट क्लियर करके लिखा है लैंग्वेज की, वैसा दोष जिसमें धनायन तथा ऋणायन एक या एक से अधिक जोड़ा गायब हो जाता है, शॉटकी दोष कहलाता है। यह दोष सामान्यतः आयनिक ठोस में उत्पन्न होता है। प्रश्न आपसे पूछा जाएगा, देखिए यहाँ से दो ऑब्जेक्टिव बनेंगे। एक ऑब्जेक्टिव बनेगा कि जब शॉटकी दोष उत्पन्न होता है तो कितने जोड़े धनायन और ऋणायन गायब हो जाते हैं, तो हम कहेंगे एक या एक से अधिक जोड़ा। सेकेंड ऑफ ऑल यहाँ से ऑब्जेक्टिव बनेगा आपका कि शॉटकी दोष जो होता है ना सामान्यतः किस प्रकार के ठोस में उत्पन्न होता है। तो ये देखो यहाँ पे क्लियर करके लिखा हुआ है कि शॉटकी दोष सामान्यतः नॉर्मली जो है वो आयनिक ठोस में उत्पन्न होता है, ठीक है। तो ये हमारे तीन क्वेश्चन जो है आज के इस सेशन में हो गए। अगला क्वेश्चन हम आपके सामने रखते हैं, और बिल्कुल धैर्य बना के रखिए, संयम रखिए, और धैर्य और संयम अगर आपके अंदर रहेगा तो सफलता जल्द ही आपके हाथ लगेगी, ठीक है। चलिए, और ये चौथा प्रश्न, राउल्ट्स लॉ, जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं राउल्ट का नियम, ठीक है स्टूडेंट्स। ये देखिए हमारी टीम का व्हाट्सअप नंबर है सिक्स टू डबल जीरो, बिल्कुल जेन्युइन है, वेरीफाइड है, seven three three eight five eight. हम लोग अनअकैडमी प्लस पे भी पढ़ाते हैं, आप सर्च कर लीजिए अनअकैडमी प्लस को, डाउनलोड कर लीजिए अनअकैडमी का लर्निंग ऐप को प्ले स्टोर से। उस ऐप में मेरा नाम सर्च करिएगा राहुल कुमार, आपको हमारी प्रोफाइल दिख जाएगी, ठीक है। तो हम लोग बिल्कुल वेरीफाइड है यूट्यूब पे अनअकैडमी प्लस पे six two double zero seven three three eight five eight. आप यहाँ से जो है इसको, अ, हमारे नोट्स को खरीद सकते हैं, परचेज कर सकते हैं, ठीक है। ऑल सब्जेक्ट के लिए फीस मात्र चार सौ निन्यानवे है। चलिए, राउल्ट का नियम कहना है कि फ्रांस के एक वैज्ञानिक राउल्ट ने कई प्रयोग के फलस्वरूप बाष्पशील घटक के आंशिक वाष्पदाब और उसके मोल अंश के बीच एक संबंध दिया, जिसे राउल्ट का नियम, राउल्ट्स लॉ कहा जाता है, ठीक है स्टूडेंट। चलिए ओके, ठीक है स्टूडेंट, तो ये बहुत ही अच्छा सवाल है। राउल्ट्स लॉ काफी बार प्रीवियस ईयर्स पूछा गया क्वेश्चन है दो नंबर का, कि फ्रांस के एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम क्या था, राउल्ट। इन्होंने कई सारे प्रयोग किए और उस प-, उन प्रयोगों के फलस्वरूप बाष्पशील घटक के आंशिक वाष्पदाब और उसके मूल अंश के बीच जो है एक संबंध बनाया, एक रिलेशनशिप बनाया, एक रिलेशन बनाया, जिसे राउल्ट का नियम कहते हैं, ठीक है। ये राउल्ट्स लॉ जो है पाँच नंबर का भी पूछा जाता है, उसमें पूरा डेरिवेशन है जो हम आपको बताएंगे। <clears throat> चलिए क्वेश्चन नंबर पांचवा, ये पांचवा जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि अनुसंख्य गुणधर्म कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज क्या है। तो हम कहना चाहेंगे किसी आदर्श या तनु विलयन का वैसा गुणधर्म, किसी आदर्श या तनु विलयन का वैसा गुणधर्म जो विलयन में उपस्थित विलेय के कणों की संख्या पर निर्भर करता है, अनुसंख्य गुणधर्म कहलाता है। किसी आदर्श या तनु विलयन का वैसा गुणधर्म जो विलयन में उपस्थित विलेय के कणों की संख्या पर निर्भर करता है, अनुसंख्य गुणधर्म कहलाता है। और ये पांचवा क्वेश्चन था आज के इसके वीडियो की, आज के सेशन की। चलिए, उम्मीद है कि बिल्कुल आप लोग सेटिस्फाइड हो रहे होंगे। और मत-, मतलब हम लोग जो है ना सात सात छः छः सात सात क्वेश्चन का जो है वीडियो बनाएंगे और उम्मीद है कि पहला वीडियो देखने के बाद दूसरे वीडियो का जो है बेसब्री से इंतजार होगा। मुझे बताइएगा कि आपको दूसरा वीडियो कब चाहिए, नीचे कमेंट बॉक्स से कमेंट करिएगा। और Dream Classes को सब्सक्राइब कर दीजिए, देखिए नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ है, सब्सक्राइब कर दीजिए। जैसे ही सब्सक्राइब करिएगा इस तरह का घंटी का बटन आएगा, इस पर भी क्लिक कर दीजिएगा। ये नोटिफिकेशन का बेल है। इससे क्या होता है ना कि जब भी हम कोई वीडियो डालेंगे आपके स्क्रीन पर एक नोटिफिकेशन चल जाएगा आपके फ़ोन पे, और उस नोटिफिकेशन पे क्लिक करिएगा वीडियो प्ले हो जाएगी। इसीलिए सब्सक्राइब करवाया जाता है बच्चों को। ऐसा मत सोचिएगा कि आप सब्सक्राइब करिएगा तो सरकार हमें पैसा देगी, यूट्यूब हमें पैसा देगी। ओके, क्वेश्चन नंबर छठा कि आदर्श विलयन को परिभाषित करें। तो हम कहना चाहेंगे कि वैसा विलयन जो सभी ताप एवं दाब पर राउल्ट के नियम का पालन करता है। और राउल्ट का नियम हम अभी अभी यहाँ पर आगे ऊपर बताएं, सॉरी ये ठीक है। हाँ, तो क्वेश्चन है कि आदर्श विलयन क्या है, उसे परिभाषित करें। तो वैसा विलयन जो सभी ताप, ऑल टेम्परेचर एंड प्रेशर, सभी ताप एवं दाब पर राउल्ट्स लॉ यानी राउल्ट के नियम का पालन करता है, आदर्श विलयन कहलाता है। ठीक है, और ये छोटे-छोटे ये टॉपिक्स हैं जिसको आप लिख लीजिएगा। ठीक है, ये थोड़ा सा रहेगा तो आपके नंबर नहीं कटेंगे। ओके, चलिए ये मिक्सिंग हमारा है। और एक क्वेश्चन और आज के इस क्लास में, आज के इस वीडियो में, क्वेश्चन नंबर सत-, सातवां कि विद्युत रासायनिक सेल को परिभाषित करें। और मैं चाहूँगा कि इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग अपना फीडबैक जरूर दें प्लीज़। आप बताएं कि ये जो सात क्वेश्चन हमने बताया है आज के इस वीडियो में आपको कितना प्रभावित कर रहा है। क्या लगता है आपको कि Dream Classes आपको पूरी तैयारी करवा पाएगी? क्या लगता है कि आपको अच्छे मार्क्स हमारी टीम देख पाएगी? और क्या लगता है कि आपको Dream Classes का नोट्स खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए? नीचे कमेंट बॉक्स है, आप अपने विचार विमर्श करिए और आप अपना विचार जो है, अपना जो फीडबैक है, मैं चाहूँगा कि सभी स्टूडेंट्स अपना फीडबैक दें, चाहे वो अच्छा हो ख़राब हो, जो आपके मन में लगे। आप एक बार प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में सभी लोग कमेंट जरूर करिएगा कि आप क्या चाहते हो, ठीक है, आगे आपकी क्या गतिविधियां होनी चाहिए, आपका क्या रिएक्शन होना चाहिए। ठीक है, मैं बिल्कुल सभी स्टूडेंट के रिएक्शन का, सभी स्टूडेंट के फीडबैक का वेट करूंगा। फिलहाल हम लोग सातवें नंबर क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। कहा गया विद्युत रासायनिक सेल को परिभाषित करें। वैसा सेल जिसके द्वारा रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है विद्युत रासायनिक सेल कहलाता है। यह आपने पढ़ा होगा रिएक्शन में भी कि वैसा सेल जिसके द्वारा रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है विद्युत रासायनिक सेल कहलाता है। और विद्युत रासायनिक सॉरी इसको सर्वप्रथम, ठीक है, गैल्वेनी और वोल्टा ने खोजा था। ठीक है, इसको सर्वप्रथम किसने खोजा था? गैल्वेनी और वोल्टा ने खोजा था। इन्हीं के नाम पर इन्हें गैल्वेनी या वोल्टीय सेल भी कहा जाता है। ठीक है, तो सभी के फीडबैक का बहुत बहुत इंतजार रहेगा। हम चाहेंगे कि हमारे सभी स्टूडेंट्स इसका आंसर दें और नोट्स आप बिल्कुल आंख मूंद कर खरीदिए। ठीक है, बिल्कुल आपको ये नोट्स आपके फ्यूचर को प्रभावित करेगा और एक अच्छे मार्ग की ओर आपको लेकर चलेगा। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगला जो आपका ले क्वेश्चन नंबर आठ से लेकर पंद्रह यानी सात क्वेश्चन फिर अगले वीडियो में हम लेकर आएंगे आपके लिए। लेकिन ये तभी पॉसिबल है जब आप अपना नीचे कमेंट बॉक्स में काफ़ी सारे कमेंट करके अपना फीडबैक दोगे कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Bye bye, take care, good night.